कि नमस्कार में हुआ मुदासीफ और आप देख रहे हैं इस पे नहीं लोग से क्या योग अधितेनात की कुर्सी खत्रे में हैं क्या अखिलीस यादब कुछ बड़ा खेल करने वाले हैं क्या मुख्य मंतरी का जो बनने का सपना है उनका क्या वो पूरा होने वाला है आखिर क्या ऐसी वज़ा है कि आज यूपी के सियासत में कुर्सी खत्रे को लेकर बातचीत हो रही है क्यों हो रही है इसके पिछे क्या क्या लॉजिक है समाजवादी पार्टी क्यों कह रहे है कि योगी की कुर्सी खत्रे में है क्यों कह रहे है कि ब्रेजेस फाटक किसे किया वज़ा है उनकी आखिर क्या वाकई में अपनी विधायकों को बचा पाएंगे या इससे सिर्फ डरामा करेंगे हलाकि पुराना वीडियो है लेकिन इसके बावजुद हम आपको सुनाना चाहते हैं और सुनकर बताना चाहते हैं कि क्या यूपी के सियासत में कुछ बरा बुलट फिर होगा अगर होगा कि अख rough का सपना पूरा होगा चले जरब वीडियो देख लेंचा सरकार में भार्तिये जनता PSY की सरकार में न्याय की उमीद मत करिए भारतिये जनता पार्टी की सरकार में न्याय की उमीन मत करिये पुलिस पुरसासन उसके साथ है जो अन्याय कर रहा है जूड बोलना है जो सच बोलेगा वो सजा पाएगा और ये घटना कोई एक दिन की नहीं है भारतिये जनता पार्टी जान बूच करके गलत भाषा इस्तिमाल कराती है गलत भाषा लिखवाती है सोशल मीडिया पर जिससे दूसरे लोग भी उन्हें जवाब दें भारतिये जनता पार्टी को अपने लोगों को भाषा सई इस्तिमाल करें और उनका दूसरों के प्रते अगर गलत भाषा का इस्तमाल होगा तो दूसरे ने भी गलत भाषा का इस्तमाल हुआ है और किया है पुलिस परसासन से लेकर के सब भारती जनता पार्टी के कायकरता बनके काम कर रहे हैं उन्हें नियाम, कानून, नियाय से दूर दूर का कोई रिष्टा नहीं है मैं जब वहां पहुँचा हूँ पुलिस मुख्याले पर कोई नहीं दिखाई दिया मुझे पुलिस मुख्याले पर कोई नहीं दिखाई दिया, जो जिमिदार अधिकारी थे एक भी नहीं था वह लगता जो मुक्यमन्ती जी कहते थे के बारा बजए सो के उठते हैं वो अपने अधिकारियों के वारे में कहते थे कोई दिखाई ने दिया मुख्याले पे जिससे हम लोग अपनी शिकायत कर सकते थे या न्याय की बात करते और जैसा मैंने पहले कहा पूला पूलिस परसासन भारती जनता पार्टी बन गया है और भारती जनता पार्टी के सारे पे काम कर रहा है अब तीन घंटे अंदर ते पुलिस से क्या बाची थी आपकी क्या आपने उन्होंने पुलिस मुख्याले पे कोई जिम्मेदार अधिकारी नहीं था हमारी जो मांग थी कि जो भारती जन्ता पार्टी के जिन लोगों ने गलत भाशा का इस्तमाल किया उनके खिलाबी होगी हमने तेहरीर दी है नाम मैं नहीं ले रहा हूं मैंने तेहरीर दी है जो भी भारती जन्ता पार्टी के लोग है जो गलत भाशा का इस्तेमाल करने उनके खिलाबी कारवाई हो पुलिस कुछ भी कर सकती है देखिए आधरी मुहम्मद आजमका साब को आपने देखा उनके खिलाब पूरा भारती जन्ता पार्टी लग करके उन्होंने जूटे मुकद में लगा दिये रमाकांतियादा बिद्धाएक पूर्षांसत उन्हें मुकद में कब के थे उन्हें जेल भेज दिया दीपक जैदाव उन्हें जेल भेज दिया जूटे मुकद में लगा करके तो ये बड़े नेता से लेकर के छोटे नेता या आपने कानपुर की घटना देखी हो इसलिए मैंने का कि भारती जनता पार्टी की सरकार में न्याय की उम्मीद मत करिये ये जूटों के साथ हैं जो अन्याय करते उनके साथ हैं गार्टि जंता पार्टी महलाओं के लिए क्या कहा रही है क्या भारति जंता पार्टी उनकी घर परिवार निन्हें तोोग ऊसे गर परिवार के वारे में बोलेंगे क्या वो हमारे परिवार तकरकि वारे में बोलेंगे हमारी बैटी की बारे में बोलेगी ये किस की तागत पर वो बोल लए ये वह पीनि वाती है किया कु अगर मुख्योंत्री ची के परिवार नहीं है तो दूसरे के परिवार पर अगर बोला जा रहे हैं तो चुप बैठे हैं वो खुश हो रहे हैं इस बात को ले करके अपनी पुलिस आगे कर दे रहे हैं जब उनके शब्द खतम हो गए जब नहीं लड़ सकते हो तो पुलिस आगे करते हो पुलिस आगे करके लड़ाई लड़ रहे हो आप मैं तो आप से कहूंगा कि आप वो महला वो भारती जंता पार्टी के लोग जो शब्द लिख रहे हैं क्या वो लिखने चीए शब्द उनको क्या आप मुख्योंतरी आवाज को गंगजल से नहलाएंगे आप क्या आप हमारे घर पर उन्होंने नहीं भेजा क्या शब्द इस्तमाल करती थी भारती जंता पार्टी क्या आप ही नहीं जाएंगे सब किसी को मिलने नहीं नहींद हमने किसी को मिलने नहीं दिया आए हमसे आए थे psychsy को मिलने आए खरग जाए कि हम अपने काइकरता ओर दिखा दें क्योंकि सब den einem से हम सब को जाना है कि कौन है देखिए आप मैं फिर बोलना हूँ फिर में नाम पूछूंगा आपका फिर आप नाम नहीं बताओगे मुझे मुझे आप बताईए ना वो आप इसलिए कहते हैं कि पिषडे पिषडे लड़ जाएं अरे मैं नहीं समस्ता हूं आपकी भाषा क्या सवाल यह है कि बीजेबी के जितने भी लोग हैं जो भाषा का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि सरकार उनका सहरा बनती है और जब शब्दों मे हार जाते हैं लड़ाई जिस तरह की वो लड़ रहे जब हार जाते हैं तो पुलिस आगे कर देते हैं अरे कमजोड़ लोग हो तुम पुलिस क्यों आगे करते हो पुलिस को कम से कम अन्नेसरी दवाब मत बनाओ पुलिस को भी अपना काम करने दो अगर समाजवादी पार्ड नहीं पूछेगा तुम्हारे चैनल के लोग क्या बाशा इस्तिमाल करते हैं तुम भी जानते हो इसलिए पुलिस का सारा लेता है वो भी देखे बीजेपी के लोग जब कमजोर पड़ जाते हैं जब उन्हें लगता है कि वो नहीं मुकाबला कर पाएंगे नहीं सामना कर पाएंगे तब ये पुलिस को आगे करते हैं और पुलिस पे भी इतना अन्यसरी दवाव है कि वो सही निड़े और न्याय न दिला सके अंदोलन होगा आज तो देखा नहीं हमने कितने घवराय हुए थे लोग अभी कोई आंदोलन नहीं था हम तो क्यों मुक्याले देखने गए जो मुक्याले समाजवादी सरकार ने बनाया जिसमें पुलिस को इतनी अच्छी विवस्था दी बैठने के लिए जिससे जनता को न्याय मिले कहां जनता को न्याय मिल गाया बताईए बलवन सिंग है बलवन सिंग की पुलिस ने मार मार के जान ले ली ये बीजेपी के लोग यही तो कहते थे कि समाजवादी सरकार में बीजेगे एगर कोई मरता है यादव मरेगा मुस्मान मरेगा तो उसे मौजा ज्यादा देंगे ये- क्यूं पीची हट रही है क्यों एक करोर रुप ए नहीं करोण के रही ये सरकार कर नौज में अगर हट्य होई है एक साग की परिवार है उसकी मदद क्यू नहीं कर नें से, उसकी पत्नी की सरकारी नुकरी क्यों नीदे रहें, जब इनकी सरकार नहीं थी, तो आरोप क्या लगाते थे, कि समाजवादी लोग, भेधवाब करतें मदद में, सहयोग में, आ acceso सरकार इनकी किस कानून किस नियम ने आपको रोका है जो आप बलवन सिंग की पत्नी को नौकरी सरकारी नहीं दे रहे हैं किस कानून ने आपको रोका है किस अधिकार से आप नहीं दे पा रहे हैं अगर आप औरों को नौकरी दे सकते हैं सरकारी तो उसकी परिवार के सदस को क्यों नहीं लगड़ी के सब्सक्राइब को लेकर चर्चा हो रही है अब यह जो दावेद दौर का सुरू चला इस पर देखते हैं कि योगी जी का क्या रियक्शन है ता आपको क्या लगता है दर्शों को या वाकर में कुर्सी खत्रे में हमें कॉमेंट कर जरू बताएगा आज के लिए मुझे दीजे जाजा तरा अब देखते हैं स्पाहिनाई नूस तामस्कार